नमस्कार स्वागत है आपका पार्श नूस इंडिया में मैं स्वाती और आई नजर आलते हैं आज के प्रमुक्त समाचार पर प्रेजेंट मिस्टर एंड मिस उत्तर प्रदेश डांसिंग सिंगिंग एंड मॉडलिंग करेक्रम का अडिशन पाथ जगों पर चला लख्नावु प्रेयाग राज जानपूर फ्रयाज़ाबाद के बाद वरार्शी में ओडिशन कारेक्रम को संपनि किया गया वरार्शी में ओडिशन का इक्रम प्रातक 11 बजे से साइंग पांज जे तक चला जिसमें 200 प्रतिभाग उने अपनी प्रतिभा को दिखाया जिसके आयोजा का शहबान खान इंडिया आइकॉन उमंक्रिवास्तों मिश्टर बनारस सहायक सदस्य स्वरुप्तिवारी अभिनोर राय प्रथम जैस्वार राहूल गुपता सौरब पांडे रहे हैं वरार्ची से हमारे संवारत संतोष कुमार की रिपोर्ट खान आओ नगे सिस्वाल आओ जिए एक किस प्रकार की परती योगिता करवा रहा है हैं ये इस का फिनाले को बॉर्ट रिजाम गात कराएं को अभी कर दो दो आदेशन लेना माथ पे उर्ड़ावार गार दो शेड़ा हैं इसका फिनाले को बोड ज़ाम पर बात कराएं को अ का इसा लगा पारानसी नहीं किसा लगा आपको इस शो में बहुत भी अच्छी एक्सपीरियन्स मिला है सभी हो रोचनिंग राउंस वगरा भी हुए और यहां पर जो जजेस ते अनों ने टैलेंट भी देखा है और यहां पर जितने भी जजेस ते सभी प्रोफेशनियस हैं कोई MR. इंडिया रिखी MR. बनारस हैं और बार सब लोगों से तो हुách मैं पहले भी हुनी में, तो बहुट सब उन से इत्परिक हुए उन्हों से बीश्ड का इना मिश्ड से आरे में रैसर के बारे में एक प्रफंद गया की हम थेत्न हैं, हमारी होगिं क्या रहे मुझे सब चीज अमनों का लेखा, और पर बॉफ जो एक मॉडल का आने चलिए, तुशोर, सुपर बॉब मुझे सब दरबास्ता हुगा है, मैं दूरा थार मिस्टर का नादर सीता था किस प्रडार का में दिविता करवाना है अपर किस लेवल का है? किस लेवल का है? किस लेवल को प्रडार के लिए गाजियाबाद अकाशनगर में गरीबों के मकान बने थे उन गरीबों के उस्तर प्रदेश सरकार ने खाली करवाया है और कहा था सब को मुआवजा मिलेगा उसके तहत कुछ गरीबों को मुआवजा मिला है और कुछ गरीबों को नहीं मिला है जस गरीब को मुआवजा नहीं मिला है वह कहते हैं कि मुझे मुझे मुआवजा नहीं मिला तो मैं आत्म समरपन कर लूँगा करने को तैयार हूं मेरी उमर मेरी पूरी कमा इसमें लगी हुई है अपका नाम क्या था अच्छा अच्छा हमारा मकान हम यहां जमीन सी के लिए में अधिकारी के पास विगां में कैuspal अच्छा क्या करें किरायों के मंगां में हमारे लाई नहीं परिशानी हो रही है कि बहुत जादा बच्चों लेकर जवान बच्चों को लेकर लेकिन ये तो बादपा सरकार ये भी कहती है मैंने घरीबों के लिए मकान बनाए और उनके लिए पैसे दे दे रहे हैं सबका सपना सबका घर अपना हमारा घरी उजड़ गए मोधी सरकार की राज में मोधी जी तो इतना अच्छे वबन वारे हिसाब किताब यहां हम लोगों की घर उजड़ दिये मतलब आपको आप लोगों की नियाय मिलना चाहिए हम लोगोंने उनका कुछ नहीं बिगाड़ा ह हम लोगों को हमारा पैसा दे दिया जाए जिससे हम लोग भी अपनी च्छत कहीं बना सके और आर्बिटेशन जल्दी से जल्दी डिशाइड करें हम बहुत परसान हो रहे हैं बार-बार वादे वादे मिल रहे हैं उसके लवा कुछ नहीं मिल रहा हम हमें कोई जगड़ा न और और कॉंड बोले ना चाहता बाइगी मेरे नाम शकुंत्रा शर्मा है हमने यहां पर प्लॉट भी से बात में हमें आपकार बना लेंगे वह साल पहले मेरे पत्ती का देहां दो गया और मैं इतनी लाचार हो गयी हूं मेरे पैरों में इतनी तकलीफ है कि मैं चल्फिक भी मैंने तक आप इंजार करिए और यहां होता यह है कि administration का transfer हो जाता है और फिर से कहानी वहीं की वहीं रह जाते हैं मतलब काम के नाम पे कुछ नहीं है काम के नाम पे कुछ भी नहीं है और हमसे यह भी का कि लखनों से हमें जो पता चला है कि लखनों के सचिव में एक लैटर arbitration का बेजा है जिसमें sanctioned है और वो आज तक उसकी उपर कोई ध्यान नहीं दिया गया है और कुछ लोगों को यहां पैसा मिल चुका है वो लोग शान से बैठ गए लेकिन सम्मों लाचाप यहां वहां घूम रहे हैं चल फिर सकते नहीं और मेरी उमार 65 साल है और मैं कुछ अधिकारों को हमारी रिक्वेस्ट पे दे दिया जाए क्योंकि इस उमर में इंसान क्या कर सकता है वो आप समझ सकते हैं अगर अंत भी हमारा हो जाएगा तो फिर यह जिम्मेदारी आप लोगों की हो तो मेरी आप से फिर मेरे जितने भी लोग यहां खड़े हुएं उनकी तरफ से हाथ जोड़के प्रात्रा हैं कि हमारी आवाद सुनी जाए और हमको घ्याए दिया जाए और कोई कुछ कहना चाहता है और कोई कुछ कहना चाहता है अंकल बात करेंगा जी क्या नाम है आपका सर प्रसाद पांडे है मे कि 28 तारिक को 30 तारिक को तोड़ा गया है और उस समय ये 30 तारिक में ही हमें पैसा मिला है ऐसे समय में हम अपने घर को जो संजोग रखते थे एक दिन में कौन खाली करेगा पैसे जाएगा ताइम कम मिला ये सारी चीजी समस्या आईए सरकों पर सामान पड़े रहे हैं सामान आधे से अधिक तूट गया और मल्वे के भी पैसे मिले हैं लेकिन ये कहा गया कि 14 तारिक कर आपका आर्विटेशन डिसाइड हो करके अच्छे पैसे मिलेंगे अच्छे पैसे तो यहीं मिलने हैं कि आर्विटेशन डिसाइड ही नह वेकिन हमें भी सहयोग सरकार दे हमारे आज़ बिगे संधरते आज़ी डिस इसन के पैसे हमें दे लेग अ Sandruff. कि हम दूसरा ऑशियाना करें बच्चों को ले करुंग अमेन करके बहएगा हौँ बिल्कुल करके जो आज का सर्क्राइट है यहां का डिली मेंट एक्स पर लेकन वह आपको नहीं मिला है और इन्हों ने जो दिया है वह हमें 2470 रुपए 35 पैसे बर्ग मीटर के हिसाब से दिये है जो एक जो सो गज का 83 मीटर बनता है दो लाग पच्छी सजार रुपए में यह बताईए कि कहां से मत जमीन और पचास गज का एक लाग तेरा अगर वह हमें जो है वह चौवी सो सब्सक्राइब जमीन दिलवादे हमें तो सब लोगों को आशियाना बन जाएगा चौवी सो सब्सक्राइब हमें दे करके वह अपने खुद खरीद करके मुझे देदे हां वरना हमें चार गुना देदे नहीं तो हमें जो है आज के आर्मेदेशन का चार गुना का नियम है विस देहाद का चार गुना सहर का दो गुना दिया जाता है वह हमें चार गुना देदेगा तर्शन बस इतना ही मेरा सब्सक्राइब है और आर्मिशन चंदी से जल्दी से निस्तारिक करने का अगर ऐसी रिस्तिति में मालें तो पड़े ही है और कुछ मार्ण सोचना पढ़ेगा इसके दि करना कना पर सकता के है मुझेशन भी करना पर सकता है या अए अगज प्जा की जो हो की अब हाँ जाएक शक्युक करना का घंक और को और रसा जाएं वह भी तो बोलतो सकते ही हैं, त्या हो गया, तुम्हारा भी तो मकान दिया, बकीलों तो क्या होगा, तो बोल सकते हैं तो बोले, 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 जबकि जो हकीकत में वहां पर जमीन भी, तो लेके अचार दिन का सवासन, उसके बाद पंद्रा दिन हो गए, फिर एक महिना हुआ, अब की बार दो महिना का ताम जे दियां को हैं, और तिन-पिन सार हमारी लाइड़ेशार आर्पिटेसन गने हुआ यहां जहाना हो यहां चैनल दूँट है अजने परदेगे पृष्ट जोड़कर को जोड़ी आप डूट के जैनल जहाना हो जहां जाना है वहां चाह दिया जिनको मिलना चाहिए नियाय की सहिता भी यही कहती है कि नियाय मिलना चाहिए वहां एडियम सिटी अपर डिस्टिक मजिस्टेट उनका कहना है कि जाइए जहां मरिये तो इनकी क्या नियाय की प्रिक्रिया है यह अनियाय की प्रिक्रिया है धर्म के सहता पर अगर चला जाए तो इनको नियाय मिलना चाहिए लेकिन इनसे साब कह दिया जाता है कि जहां जाए वहां मरिये जाके यह कैसी नियाय है और कोई कुछ कहना चाहता है और कोई कुछ कहना कि दोसो गच का प्रोट है मेरा कि यह bete रेलाख रुपिया कर्च वा था रएश्टिश्टमें लगाथ अद्शक क्या रहे हम स्थ अधियु था अवेट थी आप इससील हम जाते हैं कि घ्रक्टि घ्रकरanny तो यही कहते हैं कि अभी तुम्हारा कुछ नहीं होगा अपने घर ले जाओ उच नहीं होगा जब बता देंगे आपको तो इस तरह से हमारी जबी फिरी फंड में और अपली है सरकार ने सरकार से निवेदेने कि हमारा पैसा जल्दी से जल्दी दिलवाएं क्योंकि हम जो जमाकुंजी थी सब हमने इस प्लोट में लगा दी थी आज जो हैं पैसे-पैसे के लिए मोताज हो रहे हैं तो कोर्वेंट से मोदे जी से योगी जी से और जो हमारे जन्रल विकेसिंग लोकल एंपी हैं उनसे यही निवेदन है कि हमारा जल्दी से जल्दी इस मसले का जाया चैन करते हैं तो मेरे सामने एक रास्ता है कि अउंछ पे आमरा रंसन पर बैठ जाओं झालो जिसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी परशासन परेपा जैस सा만 को और तो और वुलना चाहता है हुए कुछ काना चाहता हुआ है मेरा एक छोटा सा प्लाट था यहां पर यह कहा कि हमको पैसे फल मिल जाएंगे परसों मिल जाएंगे आप इसे खाली कर दीजिए हम लोगों ने सायोग किया और इसको खाली कर दिया हमारे साथ का और भी सब 200 मकान बने हुए ते यहां सब गरीब आदिमी तब लोग रहते हैं तो दो दिन कहके आज यहां डेड़ दो महीने होने जा रए हैं जब भी जाते हैं हम उनके पास फाजी मिल जाएगा नई मिलेगा आया आउतो सर्कारी जमीन थी आप पने क्यों मकान बनाया हमने पूछा उनसे या आपने रजिश्टी क्यूं किया आप ने वहां पर को इं इंटिफिकेशन या निशान दे ही लगाया था तो असल में बात लिया है कि इनकी पहले यहां प्लानिंग में इती इनों ने एक आ एक इस जमीन को जवर जस्ती हडपा और क्या नाम दो तीन महीने या पांच छे महीने एक साल में इन्होंने यहां नक्सा बना के बिना इडें कर लिया था लेकिन यह सही बात नहीं है अगर इन्होंने 2011 किया था यहां पर कोई निशान देही या कोई और रोक लगाना चाहिए था लेकिन यह जूट है जूट में जूट बोलके और जो है मौजा उचित मौजा की बात छोड़ो जो यहां का सर्किल रेट है साड़े तेरह हजार रुपे प्रतिवर्ग मीटर है यह कहते हैं कि 2470 के हिसाब से किसी किसी का दे दिया और केते हमने तो दे दिया है जी वही उसी पर संतोख करो अब तुबारी कोई जमीन नहीं थी ना कोई तुमारा यहां मकार ने अब आगे तुम जानो वहां दिखाई इंडिया आपके साथ है और मैं राजी सुपला वीरोची गाजियाबाद से पूर रूप से अस्वासन देता हूं मैं आपकी आवाज यहां से लेकर सरकार तक पहुचाओंगा सरकार से लेकर विश्चु तक आपकी आवाज पहुचाओंगा और जब तक इस तन में आपके भाई के तन में यह जान है और आपके साथ में हमेशा लड़ता रहेगा और हमेशा आपके सहयोगी बनता रहेगा इसके साथ साथ में मैं अपील करना चाहता हूँ अपनी सरकार से आप जो कहते हैं कि गरीबों के लिए एक से एक योजिना जो देते हैं क्या यही गरीब क्या आपका नियाय है जहां नियाय सहता कहती है नियाय मिलना चाहिए वहां उनके साथ अनियाय हो रहा है मैं इसका कारण जानना चाहता हूँ इस फास्ट न्यूज के इन गरीबों के सहथ और आप लोगों को यहां तक कि आपके ही पार्टी के मोजी को राम के रूप में बताते हैं और हम इसला को यह अफ़दार बताते हैं माणना चाहिए कि अफ़दार इसक्तियों से हुआ है इदा इदाही धर्मत गिलानिन बवत भारतश अफ्युद्धानन अधर्थनश सजादमन सजानम यह अफ़दार होता है योगी जी मोजी जी यह अफ़दार होता है तो गरीबों की रच्छा के लिए अफ़दार होता है इनका हक माल लिया जाए मैं भी प्रातना करना चाहता हूं इनको तरीके से जो पैसा हक है और इनकी हकी लड़ाई है इनको नहीं मरना चाहिए और इनको उचित दाम दिलाना चाहिए जाए मैं फास्ट नियूस से राजीर सुकला गाजियाबाद वीरो चीफ गाजियाबाद जैहिन जैवाद जैवाद नुचेतर के ग्रां सभा गजपत पूर गाउं में भीम आर्मी की जन सभा का आयो जन इस कारेक्रम के मुख्या दिती मंडर प्रभाहरी मनोज कुमार गौतम एवां विशिष्ट आदिती जंगी पूर विधान सभाद द्यक्चिश चतुजन रहें इस कारेक्रम के प्रसाद ने किया इस आफसर पर वपस्तित आशुदोस कुमार, बंधन, सोनु कुमार, पवन कुमार, रवी कुमार, अनिल कुमार समस्त साथियों के साथ संपन्त किया गया गाज़िपूरते हमारे समभात है विजय कुमार की रिपोर्ट इस मिशन के बारे में क्या बताना चाते हैं देखिए इस मिशन का में यही उद्यस है जो नौजवान है कम नहीं नसा करके अपने जिंदगी को नश्ट कर दे रहे हैं नसा मुक्ति हो और शिक्षा के उपर फोकस दिया जाएगा और हर गाओं में और हर जिले में नौजवानों की एक टीम खड़ी हो और हर गाओं में छोटे-छोटे बच्चों को शिच्छा देने का काम करेंगे च्छा समाज को जी है इसके बाद संगठर में यस्टी अष्टी ओपी सी मैंनेती की ओड़ें एक पीवाना फर समाजसे दूरें एक टीम हमारी तयार हो तक है प्लिदाबी के नाम से होगी अब कि अदिकार जो संविधान से मिलाए उस संविधान की अच्छा करने के लिए हुआ जाया है दो आप इसके बारे काणा दुगारए लिए तो आपको इतना है आज़वार को फॉजबत को तराम में हम रोग आए हैं हैं है यहां के सारी चीज़ गर पॉठीनि यहां पर अपता भिखरी हैं अ इसके साथ भी बहुत सारी को अपक स्थ आधिन में अपको जैसा कि आप जान है कि मार्बी शिच्छा करा दें अशक्तर आपे assessments भॉज्द्वामा साम लुज्ड कुना अपको थे सब्सक्राइब स्थ विए बार तारे में अटव हैं कि हम लोग हमेशा करीब तप्ते करा हम जुब हमेशा धिकास करने हैं निनिया टीवी चैनल एक राम सभाग गश्पद पोर में भीम आर्मी के कुछ नौजूहकों को यहां पे चुना गया है, उनके काम बताए गया है और यहां पे कुछ पधिकार, पधाधिकारी लोग भी है इनसे आईए इन लोगों के बारे में जाना चाहता हूँ कि इन लोग क्या उनको राय दिये हैं और तीस प्रकार काम करने के लिए बता रहा है, आईए बैए बिदान सवाग जंगीपुर के अध्यक साब से बात करना चाहता हूँ सर आप तो भीमार्मी के बारे में इन लोगों को क्या जागरूप करना चाहता है जैसे कि सबसे पहले मैं बाबा साथ को अनुमन करता हूँ और धिमार्मी भारत इस्ता मिशन जंगी पर विदान सवाग का देश मुझे की उच्छी में चुना किया है और इसके साथ मैं अपनी पुरी दिम को कियार करनी की पूसिस करता हूँ जिनका अभी अभी चुना हुआ है लिए और है यहां पे ग्रामसभा अश्तवत्तुर में जाभी मिशन को लेकर करके यहां पर भीम आरो फिसी के लोग आई हूए और पता करते हैं की बच्चोन को क्या सन्देश देना चाहते है विमार्मी के बारे में छवं लोगों को हम यहां पर इसके बाद संगठन में एक विवा हर समाद से जोड़े एक टीम हमारे तयार हो जो भी मार्वी के नाम से होगी वोजन के लगाई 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 अजिकार जो सम्मिधान से मिलाई वो यह अच्छा करने के लिए हम लोगाई है यहां के सारे कीनिको इतनी दिनाफ पर पता जिखारी बलाएंगा इसके लोगाई लोगाई अब एक ज़्यूद के सारे लोगाई हैं पर लोगाई हैं जैसा कि आप जान रहें कि विमार भी सिच्छा परकाँ का। आस तब होगा जब एक्छित सुख्षे होगा समीर घाराओं को जाने गा और साई लोगों को जाप करने का तुछ। के दरिट्ट कि अगारेश्ट के लुँळाइब लुट। अब खाष्क हिंडिया तीवी चैनल च्रहा म्सभाग घश्पत्पूर में भीम आर्मी के कुछ नौजूवकों को यहां पे चुना गया है, उनके काम बताए गया है, और यहां पे कुछ पधिकार, अधाधिकारी लोग भी हैं, इनसे आईए इन लोगों के बारे में जाना चाहता हूं, कि इन लोग क्या उनको राय दिये हैं, और कीस प्रकार काम करने के लिए बता र को क्या जागरू कमा चाहता है? और पापा साब के पालन का अगया के पालन करें, आईए यहां के नए ब्लाक अध्यक्स जी से बात करना चाहता हूं, जिनका अभी अभी चुना हुआ है, आईए यहां पे ग्राम सभाग अश्पतूर में, जैभीम मिसन को लेकर के यहां पे भीम आर्भी के लोग आई लोगों को यहां पे क्या जागरू करना चाते हैं? अधिकार जो संविधान से मिलाए उस संविधान के प्रच्छा करने के लिए हम लोग आ गया है। जैसा कि आप जान रहे हैं कि विमार्भी सिच्छा करता हुआ है। अधिकार जाए हुआ है। जैसा कि आपने लोगों अपने बहुत न समाज है। कि अब ऐसा कि अब कि अब होगा जब देटी सिक्षित होगा समीधान पड़ेगा धाराओं को जानेगा और साइड लोगों को जापकू करने का मुझा हुआ ब्रक के बादू का फिर से आप से भी का स्वागत है और आई खबरों का सिलसिल आगे बनाते हैं उत्तरपदेश के गाज़िपूर के दिलदार नगर उसिया बीके महीला विद्याले में महीला महा विद्याले में जिया एजुकेशनल एंड वेलपेर ट्रस्ट ने बच्चों वह बच्ची कुषिया समाती क्रेकरम के मुख्याद थी हुसना रूस्तम खांथ जजज और और अंगाबाद महाराश प्रहीत मुख्यादिति ने बच्चे और बच्चे और बच्ची गरते करते हुए कहा कि आज हमें चाहिए पर ज्याद ध्यान दे ंनको शिख्षित करे इसका रिक्रम का अगाज कुरान शरीप के तिलावत से किया गया मौलाना सालीम साहब ने तिलावत की और सीमरन खातुन ने नात पढ़ी इसका रिक्रम के अधियक्षता मुहमद इकबाल खान ने की इसका रिक्रम के आयोजग बिसमिल्ला एजुकेशन फॉर्मडेशन के निदेशक खान जीया उद्दीन रहे इसका रिक्रम का संचालन खान जीया उद्दून ने किया विशिश टाथिदी के रूप में सरवर महमुद वमाश्टर करीम रजा रहे जिनको अलीम आवाड से समानित किया गया मुहमध शिवगत तुल्ला खान डॉक्टर स्टी सेंग माश्टर मुनीर उद्दीम खान डॉक्टर वसीम रजा अपसर खान सागर इस्तियाक खान दूद गाजीपूर से हमारे समवाता जफर इकबाल की रिपोर्ट आप अपनी बच्चों को यह मैसिज देना चांडी के अगर वो सोचती है कि हम लड़किया है हम कुछ नहीं कर सकती है तो अपनी गलत पहमें दें से निकाल दें देखना ही है तो फिरन वेजी की तरफ देखें पहले कर वाटर एडवेंचर को लेकर परियेटन विभाग द्वारा बहुत जलाशे में आई अगर भी तो फिरन दावाल देखना है तो आपके जादी हो गई है आज से परेटकों के लिए बोटिंग शुरू कर दी गई है इस दोरा आंग खेल मंत्री अर्विंद पांडे और जीले के मुख्य विकास दिकारी मयूर दिक्षित मौजूद है और बहुत जलाशे में परेटकों को बढ़ावा देने को लेकर खेल मंत्री अर्विंद जिले के मुख्य विकास दिकारी मयूर दिक्षित मौजूद है इस दोरा बहुत जलाशे में परेटन को बढ़ावा देने के लिए उत्रा खंड सर्वकार और परेटन विभाग द्वारा अब वाटर एडवेंचर का लुफ्त बहुत जलाशे में उठाया जा सकता है इस उत शहन के साथ हैं और मुझे रखता है कि पुलिस ने भी अपने है इस वुप से कुछ वहां जमानों के तैनाती है और मैंने मुख्वमंतरी से कहके एक हुआ कि जोंकी की महीं वालटा मैंने मान की है त़ाकि पुलीस सुराव माला परे ताकि महां कोई हैं ज雙ू देशन का है मेह तो पोई सपना था और इसको मैंने बहुत खुली आंकों से देखा था और इस वकी करपा है यहां के जंता का मैं धन्यबाद देना चाहूँगा कि जुन्हों मेरी पर विश्वास किया मुझे दूफरी बार बिगायद बनने का मोका मिला और मैं प्रिदेश मंत्री बना त की तेरा डेश्टिनेशन घोशित के देश के अंतर हुए उसमें से इस बार जलासे को भी उन्होंने मेरे निवदन को इससे बिखार किया और डेश्टिनेशन इसको घोशित किया मैं उनका धन्यबाद देता हूँ और मैं चाहता हूँ आप लोगे माधिम से बार जलासे की जो खूबसूरती है यह अपने आप में इसे देश की एक बहुत बढ़ा एक वाटर स्पोर्स का एक केंद्र है और इसी रूप में इसको बिक्षित करना चाहते हैं मैं आपके माधिम से हिंदुस्तान के जो भी बगति मेरी बात को सुनना है मैं उसे निविदन करना चाहू में जितनी कनेक्टिविटी इसकी अच्छी है बहुत जलासे की मुझे ऐसा लगता है कि साथ किसी डेस्टिनेशन की इतनी अच्छी कम टाइम में इतनी अच्छी सुमिता कई हो नहीं सकते हैं कुछ रटकों की थोड़ी बहुत दिक्कत है मैंने मानने मुख्रूंतरी से नि मुख्रूंतरी जी ने यहां के आई जी को निर्देश दिया कि यहां पुलिस की बेउस्ता की जाए तो चौकी भी यहां की इस थायूरूप से लगपक खोल दी गई है पुलिस की बेउस्ता हो गई है और कोई बती किसी कारण को बच्छा जल्दवाजी मा के आवेस्ट में ना करें को चलांग ना मर्दे और कोई जन हनी ना विसके लिए अगर्प की जवानों की विव्यस्तान में यह वहां बहुत अच्छा वाल बनेगा यह बोड़ जलाश है यह ज़ला से हरी अरिपुरा जलाश है बोड़ जलाश है और दिस्टिक्ट तेरा डिस्टिशन के अं इस पर आप गर के मौटब महीं शुरुकिया गया है जिसके लोगने दोरा है इसको उसकी तसकर प्रेज़ है ऐन火 लोगों के Bassy ज्दी मेरे ऌरे हमारों यहां पर जादा सस्थी आ सके तूरिस्ट और रामनगर का मिट को भी करने का प्रोग्राम के तमाचार आए कुछ खास कवरों के देखते ही पाश्ण इंद्यार खलगा कि अ कि कि अ